नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel exam store. Exam store channel में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। ऐसे नहीं कहा जाता है बिहारियों को कि एक बिहारी सौ पे भारी। जी हाँ दोस्तों, ias बन के इन्होंने दिखाया 22 साल की उम्र में बिना कोचिंग की सहायता लिए। जी हाँ दोस्तों, तो आपको मैं बताते हुए बहुत ही हर्षोल्लास के साथ आपको ये शेयर कर रहा हूँ कि जितने भी मेरे भाई बंधु ias की प्रिपरेशन कर रहे हैं वो इनसे ज़रूर सीखें, इनकी स्ट्रेटजी ज़रूर अपनाएं, किस विषम परिस्थितियों से इन्होंने ias की तैयारी की। जहाँ लोग इतनी सारी सुविधाएं मिलने के बाद भी लोग ias नहीं बन पाते हैं और ये उस जगह से निकल के ias की तैयारी की है, वो भी सेल्फ स्टडी करके, तो बहुत ही इनकी जो स्ट्रेटजी है आपके लिए फ़ायदेमंद होगी। तो चलिए हम लोग वीडियो स्टार्ट करने वाले हैं। तो अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि ऐसे मैं लगातार motivational video आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। तो वीडियो पे बिल्कुल भी लेट ना कीजिए फ्रेंड, ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करिए। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेट्स चेक इट. तो भैया ये अपने बिहार के मधुबनी ज़िले के कौन, मुकुंद झा। जी हाँ दोस्तों, मुकुंद झा जो है अपने बिहार के क्षेत्र के हैं। चलिए इनके बारे में हम लोग जान लेते हैं। तो बिहार के मधुबनी ज़िले के किसान परिवार के, सबसे बड़ी बात है फ्रेंड, जब किसान का लड़का ias बनता है ना तो बहुत खुशी होती है। तो किसान परिवार में जन्मे मुकुंद कुमार झा की यूपीएससी जर्नी बहुत कुछ सिखाती है। सीमित संसाधनों में बिना कोचिंग एक साल की तैयारी में पहले अटेम्प्ट में ias बनने वाले मुकुंद कुमार की स्ट्रेटजी और अब तक का सफ़र हम लोग इस वीडियो के माध्यम से जानने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही आपको अच्छी मैं आपकी मुकुंद कुमार झा की जो स्ट्रेटजी के बारे में शेयर करने वाला हूँ कि फर्स्ट अटेम्प्ट में किस तरीके से इन्होंने जो है प्रिपरेशन की और फर्स्ट अटेम्प्ट में ही ias का आपका सामने निकाल के रख दिया। तो चलिए बात करते हैं, मुकुंद ने अपने एक इंटरव्यू में बताया कि जब वे चौथी और पांचवी कक्षा में पढ़ते थे तभी उन्होंने ias ips शब्द कहीं पढ़े थे। तब तो तब वे अपने पिता से पूछते थे कि इनका क्या मतलब होता है। फ्रेंड, उनके पिताजी किसान थे, उतनी नॉलेज नहीं हो सकती है, लेकिन फिर भी वो अपने पिताजी से पूछते थे। उनके पिता ने उन्हें इसका मतलब बताया। फिर जब वो बड़े हुए तो यही बनने का सपना शुरू कर दिया। फ्रेंड, उनके पिताजी ने उनको इस बारे में बताया कि क्या होता है ias ips. उसके बाद उन्होंने मन में वहीं पे ठान लिया कि मुझे आगे चल के यही बनना है और आगे चलकर इसी को अपना कैरियर गोल बना लिया। ये है फ्रेंड मुकुंद झा, मधुबनी बिहार जिले के। अपने परिवार के बारे में वो बताते हैं कि मेरे पिता एक किसान हैं और माँ पहले प्राइमरी स्कूल में टीचर थी, जो कि जो कि छोड़कर बच्चों को पढ़ाने लगी। उन्होंने मेरी बहन और फिर मुझे भी घर पर पढ़ाया। वो बताते हैं कि उन्हें इस पूरी जर्नी में बहुत सारी कठिनाइयों को झेलना पड़ा।
फ्रेंड, आप लोग देख सकते हैं गांव में किस तरीके से जो माहौल होता है बहुत ही ख़राब होता है वहाँ के, तो उस उस जगह पे उन्होंने किस तरीके से तैयारी की है, इसलिए कोचिंग ज्वाइन नहीं की। वे कहते हैं कि मुझे पता था पापा से ढाई तीन लाख रुपए मांगूंगा तो दे देंगे, लेकिन मुश्किल होगा। जी हाँ दोस्तों, अगर आप अपने पिता से पढ़ने के लिए पैसे मांगेंगे तो वो कहीं से भी आपके लिए इकट्ठा कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अपनी शुरुआती दिनों के बा, बारे में बताते हैं कि उन्होंने बिहार में ही आवासीय सरस्वती विद्या मंदिर से पाँचवीं तक पढ़ाई की। इसके बाद सैनिक स्कूल गोलपाड़ा से बारहवीं तक की पढ़ाई की, फिर डीयू से ग्रेजुएशन किया। तो इनकी जो प्रारंभिक स्कूल की पढ़ाई थी, मैंने सब कुछ आपको बता दिया कि सरस्वती विद्या मंदिर से उन्होंने पाँचवीं तक की पढ़ाई की, उसके बाद नेक्स्ट सैनिक स्कूल से उन्होंने पढ़ाई की बारहवीं तक की, फिर डीयू से उन्होंने ग्रेजुएशन किया। वे बताते हैं कि ग्रेजुएशन के बाद मेरी एज कंप्लीट नहीं थी, इसलिए 2018 में पूरा मुझे एक साल प्रिपरेशन का मौका मिला। फिर पहली बार 2019 में प्रीलिम्स दिया। उन्होंने ये पूरी तैयारी बिना कोचिंग के की। वे कहते हैं कि मैं खुद को भाग्यशाली समझता हूँ कि पहले अटेम्प्ट में निकाला। हाँ, मुझे एक दो बार लगा कि अब छोड़ देते हैं, कोई इसकी तुलना में आसान परीक्षा देता हूँ। फ्रेंड देखिए, इनको भी नहीं पता था, लेकिन इनको मन में डाउट आया था कि इससे आसान परीक्षा को मैं देता हूँ, फिर यूपीएससी ट्राई करूँगा। लेकिन फिर लक्ष्य याद आता था, उसके कारण शक्ति मिलती थी। लेकिन इनका जो गोल था वो इतना ऊंचा था जो बार बार इनको हमेशा याद दिलाता था, जिसके कारण उनको शक्ति मिलती थी। ये थी स्ट्रेटजी। मुकुंद ने अपने इंटरव्यू में कहा कि वो तैयारी के लिए टाइम टेबल को स्ट्रिक्ट होकर फॉलो करते थे और इसके लिए पहले मैं जिस तरह सोशल मीडिया पर एक्टिव रहता था, फिर मैंने फेसबुक, ट्विटर डीएक्टिवेट किया, दोस्तों, फैमिली फंक्शन, शादी समारोह सब छोड़ दिया। फ्रेंड जो है ias आपसे हमेशा त्याग मांगती है, अगर आप जिस चीज़ का त्याग करोगे तो फिर आगे जाके आप ही चमकोगे। फ्रेंड प्रॉपर स्ट्रेटजी और बुक लिस्ट बनाई, फिर रोज़ 12 से 14 घंटे लगातार पढ़ाई करके यूपीएससी परीक्षा इन्होंने फर्स्ट अटेम्प्ट में क्वालिफाई कर दी, वो भी बिना बिना कोचिंग के। तो फ्रेंड ये थी मुकुंद झा की स्ट्रेटजी जो मैंने आपको शेयर की है। ठीक है फ्रेंड, 22 साल की उम्र में ही ias बने बिहार के मधुबनी जिले के रहने वाले मुकुंद ने बताया कि यूपीएससी में ये नहीं पूछा जाता कि आपके शर्ट में कितने बटन हैं या कितनी सीढ़ियाँ आप चढ़कर आए हैं, बल्कि यूपीएससी में ऐसे सवाल पूछे जाते हैं जिससे ये पता चल सके कि आप कंट्री को कितना जानते हैं। तो फ्रेंड जो आपसे लगातार ये लोग पूछ देते हैं कि आपके शर्ट में कितने बटन हैं या कितनी सीढ़ियाँ चढ़ के आए हैं, तो ये सब ये बता रहे हैं कि ias में नहीं पूछा जाता है। ये पूछा जाता है कि आप अपने देश के बारे में कितना नॉलेज रखते हैं, किस तरीके से अपने देश के बारे में जानते हैं, ये सब जो चीज़ें आपसे पूछी जाती है। तो फ्रेंड ये रही जो मैंने आपको पूरी बात बता दी मुकुंद झा की स्ट्रेटजी के बारे में। तो फिर मिलते हैं फिर नेक्स्ट किसी और ऐसे ही जो उनकी स्ट्रेटजी के बारे में जानेंगे, उस वो किस तरीके से प्रिपरेशन किए थे। तो तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों।